Welcome to our YouTube channel, ICSC Class 10, Computer Applications आज हम discuss करेंगे series programs जो कि ICSC exams में अक्सर पूछे जाते हैं So, ready हो जाईए अपने ICSC Class 10 exam में series program में से 15 out of 15 marks लेने के लिए So, जो पहला मैं आपको simple program कराऊंगा और फिर एक difficult program कराऊंगा Firstly, आपको जो series program है उसमें आपको एक चीज की ही ज़रूरत पड़ेगी for loop आपको for loop बहुत अच्छी तरह से आना होना चाहिए और आपके जो logics हैं वो जल्दे बनने चाहिए जो हमारा first series है a minus 8 over 2 plus a divide by 3 minus a divide by 4 तो कुछ इस तरह से आपको अगर हम इसे ध्यान से देखें तो यह कुछ इस तरह से है एक तो डिवाइड में जो over में है वो एक series बन रही है या 1,2,natural नंबर की series बन रही है तिल 20 1,2,3,4,5,6 ऐसे 20 डग चल रहा है उपर हर बार एक common चीज़ है a a a और जो आप science की बाद करें science की बाद देखिए एक बार minus आ रहा है एक बार plus आ रहा है एक बार minus आ रहा है एक बार plus आ रहा है तो इसको हमने कैसे करना है जो first बार देखिए अगर हमारी first बार loop चलेग या वह प्लस में होना चाहिए यानि कि जो अगर हमारे number जो odd है तो वहाँ पर plus लगेगा और जो number even है तो वहाँ पर क्या चलेगा minus चलेगा उसी तरह से हम प्रोग्राम solve करेंगे तो यह चीज़ तो आपको पता ही होगी import java.util class series ले लिए public state void में main function declare कर लिया scanner class को import कर लिया int a is हमने अपनी होर से एक variable ऐसे लिया उसको 0 लख लिया फॉरलोप जलाई चलाई b is equal to 1,b is less than equal to 20,b plus plus इससे क्या होगा natural number चलेंगे 1,2,20 तक अब if condition यह main चीज़ है if condition अब if condition जो है वह important है अब if condition में अगर b modulus 2 is equal to 0 तभी होगा जब number क्या होगा even होगा जब number क्या होगा even होग तभी यह condition क्या होगी true होगी तभी यह condition क्या होगी true होगी तो जब even होगा हमने s में क्या दे दिया s is equal to s minus a over b a की value हमने user center करवाई आ है और b की हर बार बढ़ती जाएगी ऐसे 1,2,3 ऐसे हर बार चलती जाएगी else में else में मतलब अगर even होगा अगर number जो है odd होगा तो क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा तो कुछ इस तरह से हमारा हो जाएगा s में value आ जाएगी तो s को हमने print कर वा लिया अगर आप इसे drive run करकर देखें तो b की value 1 आई condition क्या होगी false होगी else condition चली s में a over 2 यानि 1 over b यानि की a over 1 हो गया फिर उसके बाद ऐसे चलती जाएग a over 1 आ गया अब आगे क्या गया ऐसे को a over 1 minus a divided by 2 क्योंकि if condition क्या होगी true हो गई फिर false हो जाएगी फिर एवर ऐसे ऐसे करकर आपकी सारी सेरीज हो हैं print हो जाएगी अब एक कंप्लेक्स प्रोग्रम लेते हैं जो आइसे सी में पूछा जाता है फेक्टोरियल 1 फेक्टोरियल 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 अब फेक्टोरियल क्या होता है पहले आप इसको जाने आप इसको आप जो आपका फर्स टैपसीर इस प्रोग्रम में वह यही रहता है कि आप पहले जो आपकी स्टेटमेंट है जो आपका question आउसे expand करिए चलिए इसके expand करते हैं तो यह कुछ इस तरह का बन गया one plus two into one plus three into two into one plus n तक कैसे जली जाए तो आपको clarity हो रही है कि हमें iterations पता लगी कैसे लगा निया तो हम प्रोग्रम शुरू करते हैं यह आपको first part तो पता ही होगा हो यहां पर हमने बस क्या किया है आप n को हमने user से क्या करवा लिया एंटर करवा लिया तो n तक n क्या है user से इंटर करवाया है और उसमें क्या दे दिया एक increment अब एक उसमें एक nested for loop चलाई एक nested for loop चलाई जो निकालेगा factorial अब B की value क्या है B की value है A B की value है A मतलब A जो उपर 1 है B की value first time 1 हो जाएगी तो first time condition क्या होगी true हो जाएगी factorial में क्या आ जाएगा 1 आ जाएगा फिर क्या होगा plus फिर 2 into 1 आ जाएगा ध्यान से देखिए जब A की value 2 होगी फिर 2 into 1 means कितना होगा जाए 2 हो जाएगा तो कुछ इस तरह तू हो जाएगा तो कुछ इस तरह से हमारी जो series है वो चलती रहेंगी कुछ इस तरह से हमारी जो है series चलती रहेंगी सम में हमने ध्यान से देखिए सम में हमने क्या करा लिया सम में हमने करा लिया सम प्लस अफेक्ट तो कुछ इस तरह से कराकर हमने क्यों हमने fact को फिर से यह क्यों लिया वन क्यों लिया क्योंकि नहीं तो वह fact नहीं सहीं निकलेगा हमें हर बार जब condition चलेगी हमने fact की value जो है वन लेनी है तो यह बात आपको ध्यान में रखनी पड़ेगी fact की value हर बार जो है हमारी one होनी चाहिए system.out.println या some print करा दिया और यह हमारा program जो है complete होगी तो यह program simple थे ऐसे अगर आप सभी programs को करेंगे तो जरूर हो जाएंगे solve सभी programs thanks for watching guys if you were having any query you can mail me on lakya bansal at the red gmail.com और you can ask me in bottom on comment section